आपके स्टोर से सामान राहक तक जटपट पहुँचाने तक बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान क्रूड का भाफ 93 डॉलर के नीचे आया है, तीन दिनों में ब्रेंट 0.75 फीसिदी से ज़ादा गिरा है WTI का भाफ भी 92 डॉलर के नीचे फिसला है, तीन दिनों में WTI एक प्रतीशत से जाला गिरा है MCX पर कच्चे तेल का भाफ 6900 के नीचे फिसला है, कच्चे तेल की कीमतों में गिरावट की वजोब पर नज़र डाले तो US और इरान न्यूकलियर डील पर बाचीत में तेजी देखने को मिल रही है US ने इरान पर लगे कुछ प्रतीबन हटाए है, इस बीच US भी इरान पर लगे और प्रतीबन हटा सकता है इरान का कुरूड बज़ार में आने से सप्लाई बढ़ेगी, निवेशिकों को मांग से जाद सप्लाई की आश्चंका है बता दे कि निवेशिकों को कच्चे तेल की कीमतों में और तेजी की उमीद नज़र आ रही है जानकारों का कहना है कि कच्चे तेल का भाव 100 डॉलर तक पहुँचने की उम्मीद है साउधी में एशिया के लिए कीमत बढ़ाई है मार्च के लिए सभी तरह के क्रूड की कीमते बढ़ाई है OPEC लक्ष के मताबिक उत्पादन नहीं कर रहे हैं जिसका असर कीमतों पर देखने को मिल सकता है Bureau Report Market Times TV